फ्रेंड्स, स्वागत है आपका Pie Classes में। आज का टॉपिक क्लास नाइन्थ के लिए chapter thirteen exercise thirteen point six. देखो इसमें जो हमें सीखना है ये आपको शेप पता ही है क्या है, सिलेंडर। सिलेंडर का वॉल्यूम फाइंड आउट करना हमें कर, करना है। देखो इसमें क्या है, एट एक्सरसाइज है, चार एक्सरसाइज, चार सॉलिड शेप्स उनका सरफेस एरिया, बाकी जो चार एक्सरसाइज चार सॉलिड शेप्स उनका वॉल्यूम। तो देखिए वॉल्यूम क्या होता है, वॉल्यूम हमने पिछली एक्सरसाइज में भी देखा क्या होता था, बेस का एरिया इंटू हाइट। ठीक है, base area into height. Cylinder का बेस कैसा होता है, सर्कुलर, तो सर्कल का एरिया क्या होता था, पाई आर स्क्वायर, और हाइट क्या होती है इसकी, एच। तो फार्मूला क्या बन गया, पाई आर स्क्वायर एच. यानी आर और एच अगर हमें मालूम है तो हम इजीली किसी भी सिलेंड्रिकल शेप का वॉल्यूम फाइंड आउट कर सकते हैं। एग्जाम्पल नंबर थर्टीन कहता है, एग्जाम्पल नंबर थर्टीन में एक टेम्पल है, टेम्पल में फोर्टीन पिलर हैं और पिलर कैसे हैं सारे, सिलेंड्रिकल शेप, तो उनमें से एक शेप ऑफ ईच पिलर इस टाइप की है, रेडियस दे रखी है ट्वेंटी सेंटीमीटर, हाइट दे रखी है टेन मीटर, इसको भी हमने सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लिया क्योंकि दोनों का यूनिट सेम होना चाहिए। सबसे पहली लाइन वही, figure is self explanatory, neat and clean figure बनाओ, उसमें हमने डायमेंशंस शो कर दी। अब कहता जो फोर्टीन पिलर हैं इनमें कितना कंक्रीट चाहिए इन्हें बनाने के लिए। कंक्रीट क्या होता है, जैसे लेंटर डालते हैं ना, तो वो जो मशीन होती है उसके अंदर जो कंक्रीट बनता है, यानी मसाला एक तरीके से, तो कितना चाहिए, जितना उनका वॉल्यूम है उतना ही चाहिए। तो अमाउंट ऑफ, उसी की लैंग्वेज में लिखेंगे, amount of concrete mixture required for fourteen pillar, fourteen pillar के लिए तो क्या होगा, fourteen into volume of one pillar, fourteen into pi r square h, value रख दो fourteen twenty two upon seven, r कितना है ट्वेंटी इंटू ट्वेंटी इंटू में वन थाउजेंड, बस सेवन से इसको काट दो, सबको मल्टीप्लाई कर लो, जो भी आएगा इतने सेंटीमीटर स्क्वायर और सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, और अगर इसको मीटर में करना चाहते हो तो कितने सेंटीमीटर है, तीन बार है सेंटीमीटर, हंड्रेड हंड्रेड हंड्रेड, तीन बार हंड्रेड से इसको डिवाइड करना पड़ेगा, अदरवाइज इतना ही छोड़ दो, यही आंसर हमारा ठीक है। एग्जाम्पल फोर्टीन में क्या कहता है, किसी मेले में एक स्टॉल कीपर के पास एक सिलेंड्रिकल टाइप का एक वेसल है जिसमें कि जूस भरा हुआ है। ठीक है, और इस वेसल की डायमेंशन है R fifteen centimetre, H H यहाँ पर कैपिटल ले लो क्योंकि हमें एक सिलेंड्रिकल ग्लास और दे रखा है, तो ये कैपिटल ले लिया हमने बड़े वाले वेसल के। अब कहता है इसमें से जूस बेचा जाता है, जिन ग्लासेस में बेचा जाता है वो भी सिलेंड्रिकल हैं, और जो एक गिलास है उसकी रेडियस थ्री सेंटीमीटर है और एट सेंटीमीटर उसकी हाइट है। कहता है एक गिलास का जो कॉस्ट है वो पंद्रह रुपये है। ठीक है, पंद्रह रुपये या बारह रुपये, किसी बुक में पंद्रह है किसी में बारह है, बारह मान के चल लेते हैं, बारह रुपये है या पंद्रह रुपये, वो तो अलग।
उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। तो कहता है शॉपकीपर इसका जूस बेचकर कितने पैसे कमाएगा। तो क्या करेंगे हम, पहले इसका वॉल्यूम फाइंड आउट कर लो, फिर एक गिलास का वॉल्यूम फाइंड आउट कर लो। बड़े वाले वेसल के वॉल्यूम को स्मॉल ग्लास के वॉल्यूम से डिवाइड कर देंगे तो नंबर ऑफ ग्लास पता चल जाएगा कि इसमें जूस कितना है, उसको हम प्राइस से मल्टीप्लाई कर लेंगे। ठीक है, तो देखो amount of juice in cylindrical vessel, formula पता ही है तुम्हें, पाई हमने इसमें देखो कैपिटल आर और कैपिटल एच यूज करा है, क्योंकि हमें डिवाइड करना पड़ेगा तो यहाँ पाई की वैल्यू हमें रखने की जरूरत नहीं है। और आर ये हो गया हमारे पास और एच इतना हो गया, इतने सेंटीमीटर क्यूब, क्योंकि हमें डिवाइड करना पड़ेगा तो यहाँ पे हमें बिल्कुल मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है। Now amount of juice in each glass, ठीक है, तो यहाँ पर हम ये भी लिख सकते थे वॉल्यूम ऑफ ग्लास, वही एक ही बात है, पाई आर स्क्वायर एच। तो पाई आर कितना है, three into three into H कितना है, एट, इतने सेंटीमीटर क्यूब। तो number of glasses of juice जो ऊपर वाला है pi fifteen fifteen thirty two, इसको डिवाइड कर दो pi three into three into eight. अब देखो क्यों मैंने नहीं करा था, देखो पाई से पाई कट गया, फायदा क्या था वहाँ मेहनत करने का। तो थ्री से कटा फाइव, फिर थ्री से कटा फाइव, एट से कटा फोर, पाँच बजे पच्चीस चौक सौ, हंड्रेड ग्लासेस आ गया। अब प्राइस कैसे, तो प्राइस फॉर ईच ग्लास मान लो रुपीज फिफ्टीन है वो, ठीक है। तो total money earned by shopkeeper, तो fifteen into hundred, fifteen hundred rupees. आइए अब करते हैं एक्सरसाइज। क्वेश्चन नंबर वन में देखो क्या कहता है कि एक सिलेंड्रिकल वेसल है या बर्तन है, कुछ भी है हमारे पास, उसकी हाइट दे रखी है, रेडियस नहीं गिवन है। रेडियस की बजाय कहता है इसका जो बेस है उस बेस का सरकमफेरेंस दे रखा है। सरकमफेरेंस का मतलब परिमाप, और बेस कैसा है, सर्कुलर, तो सर्कल का परिमाप दे रखा है। तो circumference of the base of the cylinder is one thirty two centimetre. ये हमारी जो जनरल लाइन है तो हर क्वेश्चन में ऊपर आनी है और फिगर भी हर क्वेश्चन में बननी है। तो ये कैसा होता है, टू पाई और होता है इसका फार्मूला। तो चलो जी यहाँ से निकालते हैं, two twenty two upon seven into R one thirty two. तो आर इधर ही रहेगा, वन थर्टी टू, सेवन ऊपर चला गया और क्या रह गया नीचे, टू रह गया और ये रह गया। तो इससे काटा सिक्स, इससे काटा थ्री, तो कितना आ गया ट्वेंटी वन सेंटीमीटर। अब रेडियस भी आ गया। कहता है ये जो हमारे पास बर्तन है ये कितना पानी होल्ड कर सकता है लीटर में। तो कितना पानी होल्ड कर सकता है, जितना इसका वॉल्यूम है। तो volume of cylinder pi r square h, तो twenty two upon seven, twenty one into twenty one into height twenty five, seven से इसको थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, जो भी आएगा मल्टीप्लाई करके उसको वन थाउजेंड से मल्टीप्लाई कर देना, लीटर में आ जाएगा। सॉरी वन थाउजेंड से ये सेंटीमीटर क्यूब है, सेंटीमीटर क्यूब को लीटर में बदलना, ये ध्यान रख लेना। तो सेंटीमीटर क्यूब को हम लीटर में कैसे बदलते थे, वन थाउजेंड से डिवाइड करके, ठीक है। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई मत करना, यहाँ पर हम डिवाइड करेंगे किससे, वन थाउजेंड से, ठीक है, तब आएगा, अदरवाइज नहीं आएगा। आइए करते हैं क्वेश्चन नंबर टू। कहता है एक वुडन पाइप है, पाइप कोई सा भी हो, अंदर से खोखला होता है और उसकी कुछ ना कुछ मोटाई भी होती है। तो ये मैंने इसलिए इस टाइप से बना दिया, ये मोटाई है इसकी पाइप की, ठीक है, ये वाली, ये ये पाइप की मोटाई है। और ये पाइप किससे बना हुआ है, वुड से, अंदर से ये खोखला है। तो कहता है इनर डायमीटर यानी अंदर वाले सिरे से यहाँ से लेकर यहाँ तक ये चौबीस सेंटीमीटर और बाहर वाला डायमीटर अट्ठाईस सेंटीमीटर। अंदर वाले डायमीटर से अंदर की रेडियस निकाल दी हमने, ये स्मॉल are से दिखाई है, चौबीस बटे दो हो गई बारह सेंटीमीटर। बाहर वाले से कैपिटल आर निकाल दी और इसकी लेंथ जो दे रखी है पाइप की, जो लेंथ है वो क्या हो जाएगी, हाइट हो जाएगी पैंतीस सेंटीमीटर। कहता है इसमें जो वुड यूज हो रहा है उस वुड का मास बताओ। अगर वन सेंटीमीटर क्यूब वुड का मास, मास यानी वेट जीरो पॉइंट सिक्स ग्राम है, तो क्या निकालेंगे, उस वुड का वॉल्यूम निकालेंगे। अब वुड का वॉल्यूम कैसे निकालें, बीच में से तो खोखला है तो हमें खाली वुड का चाहिए। तो volume of wood in pipe कैसे, outer volume of pipe, outer volume का मतलब इस सेंटर से बाहर वाले किनारे तक, उसमें से माइनस कर देंगे अंदर वाला वॉल्यूम। जो अंदर वाला वॉल्यूम क्या है, वो जो खोखला पार्ट है, तो बाहर वाले बड़े वाले पार्ट में से स्मॉलर पार्ट का वॉल्यूम अगर माइनस करेंगे तो वुड का वॉल्यूम आ जाएगा। तो outer volume of pipe pi r square h, capital R use करिए क्योंकि आउटर वॉल्यूम में बाहर वाली रेडियस यूज होगी, minus pi r square h, small r use करिए, एच दोनों में सेम है, पाई एच कॉमन आ गया, अंदर ब्रैकेट में यहाँ से आर स्क्वायर, यहाँ से माइनस are square, big और स्मॉल। फार्मूला लगा दिया, a square minus b square का क्या होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी। अब यहाँ पे रखो twenty two upon seven, thirty five, एक ब्रैकेट में फोर्टीन प्लस ट्वेल्व और एक ब्रैकेट में फोर्टीन माइनस ट्वेल्व, ये इससे कट गया पाँच, पाँच को बाईस से मल्टीप्लाई करो एक सौ दस, multiply by twenty six multiplied by two, जो भी आएगा इतने सेंटीमीटर क्यूब आंसर आएगा। Mass of one centimetre cube हमें इतना दे रखा है, तो हमें निकालना कितना का है इसका, तो ये जो भी आया इसको मल्टीप्लाई कर दो जीरो पॉइंट सिक्स से, जो भी आएगा ग्राम में आंसर आ जाएगा। इस तरह से क्वेश्चन कंप्लीट होता है।
देखो क्वेश्चन नंबर थ्री जो है वो आप अपने आप करोगे। एक सॉफ्ट सॉफ्ट ड्रिंक जो है दो दो तरह के पैक में दो तरह के पैक में अवेलेबल है। एक क्यूबॉइड है एक पैकेट और एक सिलेंड्रिकल है। क्यूबॉइड वाले के एल बी एस दे रखे हैं तो वहाँ से हम उसका वॉल्यूम फाइंड आउट कर सकते हैं, और सिलेंडर वाले के भी डायमीटर और डायमीटर से रेडियस निकल जाएगा और हाइट दे रखा है, वहाँ से हम उसका वॉल्यूम फाइंड आउट कर सकते हैं। कहता है which container has greater capacity. Greater capacity का मतलब किसका आ, किस कंटेनर का वॉल्यूम ज़्यादा है और कितना ज़्यादा है माइनस करके निकाल लेना, तो do your self. Next में कहता है lateral surface area of cylinder. Lateral surface area का मतलब C S A, C S A given है। सी एस ए क्या होता है two pi R H, two pi R H को जो भी गिवन है उसके इक्वल रख लेंगे और हाइट भी गिवन है, तो यहाँ से रेडियस निकल गई। अब रेडियस निकालने के बाद वॉल्यूम आप इजीली फाइंड आउट कर सकते हो। आइए करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ। ठीक है, देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में क्या कहता है, एक सिलेंड्रिकल वेसल है जिसकी डेप्थ है टेन मीटर, रेडियस हमें नहीं पता। इसका जो अंदर का सी एस ए है, अंदर का सी एस ए का मतलब सिर्फ ये कर्व वाला एरिया अंदर की साइड से, ठीक है, तो उसको पेंटिंग कराने का टोटल खर्च, यानी उस पूरे को पेंटिंग कराने का खर्च है रुपीज ट्वेंटी टू हंड्रेड, ये हमने लिख दिया। और कॉस्ट ऑफ पेंटिंग वैसे कितनी है, बीस रुपए पर मीटर स्क्वायर। तो ये टोटल कॉस्ट है, इसको गिवन रेट से अगर मैं मल्टीप्लाई कर डिवाइड कर दूं तो अंदर का सी एस ए निकल जाएगा। तो twenty two hundred upon twenty, twenty से इसको डिवाइड करेंगे, ट्वेंटी वन जा, फिर ट्वेंटी वन जा, एक सौ दस आ गया हमारे पास। ठीक है, एक सौ दस क्या आ गया, ये ये मीटर स्क्वायर आ गया। तो ये अंदर का सी एस ए निकल गया। कहता अब सी एस ए तो निकल गया, पहला क्वेश्चन ये था, अब रेडियस भी निकालो। तो सी एस ए निकल गया तो टू पाई आर एच, ये किसके बराबर आ गया, एक सौ दस के। यही काम हमें इससे पहले वाले क्वेश्चन में करना जो भी मैंने तुम्हें बोल के बताया है। आर हमें पता नहीं है, एच हमें पता है टेन है, एक सौ दस। तो यहाँ से करो भाई एक सौ दस, सेवन ऊपर चला गया, टू ट्वेंटी टू और टेन ये नीचे आ गया, इसको काट दिया, इलेवन टू जा कट गया, ये आ गया seven by four metre. Radius भी पता चल गई, हाइट तुम्हें पता है ही, कैपेसिटी निकाल लो, कैपेसिटी यानी वॉल्यूम हम इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या कहता है, एक सिलेंड्रिकल क्लोज्ड वेसल है। क्लोज्ड का मतलब ऊपर से और नीचे से बिल्कुल बंद है, यहाँ भी मेटल सीट लगी हुई है और यहाँ भी मेटल सीट लगी हुई है। तो इसकी जो कैपेसिटी है वो पंद्रह पॉइंट चार लीटर है, लीटर में दे रखी है, हाइट मीटर में दे रखी है, तो हम इसको मीटर लीटर को मीटर में कन्वर्ट करेंगे। वन मीटर क्यूब क्या होता है, वन थाउजेंड लीटर। अगर लीटर को हमें मीटर में लाना तो वन थाउजेंड से डिवाइड, तो पंद्रह पॉइंट चार लीटर को हमने डिवाइड करा वन थाउजेंड से, इस पॉइंट को भी हटाया तो एक जीरो और नीचे बढ़ गई, तो ये कितना आ गया, कैपेसिटी को लीटर को हमने मीटर क्यूब में कन्वर्ट कर लिया। और कैपेसिटी क्या होती है, वॉल्यूम, तो यहाँ से वॉल्यूम का फार्मूला रख दिया इस side, pi r square h equal to this. तो बाईस बटे सात, आर हमें नहीं पता है, एच की वैल्यू वन दे रखी है। चलो जी आर स्क्वायर को इधर ही रहने देते हैं, वन फिफ्टी फोर और टेन थाउजेंड, चलो सेवन ऊपर गया, ठीक है, और ट्वेंटी टू हमारा नीचे आया। ट्वेंटी टू से हम इसको फिर काटेंगे, फिर से हमारे पास ये सेवन आ गया। तो सेवन इंटू सेवन, ये इसको मैं लिख सकता हूँ सेवन अपॉन हंड्रेड का स्क्वायर, क्योंकि सेवन दो बार है और नीचे क्या है टेन थाउजेंड। तो अगर यहाँ से मैं चेक करूँ तो आर की वैल्यू हमारे पास आ गई सेवन अपॉन हंड्रेड मीटर। अब कहता है इस वेसल को बनाने में टोटल मेटल की सीट कितनी चाहिए। अब देखो कितनी चाहिए, क्लोज्ड है तो एक तो हमें कर्व्ड सरफेस एरिया प्लस ऊपर के दोनों चाहिए, तो यानी कि टोटल सरफेस एरिया। तो टोटल मेटल सीट रिक्वायर्ड, ठीक है, यहाँ पर तुम लिख भी सकते थे इससे पहले कि total metal sheet required is T S A of vessel, ठीक है, T S A of vessel, T S A क्या हो जाएगा two pi R H plus R, बस इसमें वैल्यू रख दो two twenty two upon seven, seven upon hundred, one plus seven upon hundred, solve कर लो, इतने मीटर स्क्वायर हमें मेटल सीट चाहिए। अब देखो क्वेश्चन नंबर जो सेवन है, क्वेश्चन नंबर सेवन बिल्कुल डिट्टो क्वेश्चन नंबर सेकंड जैसा है, जिसमें हमें volume of wood find out करना था। बस फर्क इतना है, वहां क्या था, वहां पर अंदर से वो खाली था, यहाँ पेंसिल है, पेंसिल के अंदर यहाँ ग्रेफाइट है। तो क्या करेंगे, पूरी पेंसिल का वॉल्यूम फाइंड आउट कर लो, उसके लिए आउटर रेडियस यूज होगी, और ग्रेफाइट जो ग्रेफाइट वाला पोर्शन है वॉल्यूम ऑफ ग्रेफाइट निकाल लो, वॉल्यूम ऑफ पेंसिल में से वॉल्यूम ऑफ ग्रेफाइट हम माइनस कर देंगे, बिल्कुल क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरह ये हमारा क्वेश्चन होता चला जाएगा। अब करते हैं लास्ट क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन नंबर एट में क्या कहता है कि किसी हॉस्पिटल में एक पेशेंट को, ये सिलेंड्रिकल बाउल है हमारे पास इस टाइप का, उसमें सूप दिया जाता है। तो सिलेंड्रिकल वेसल की जो रेडियस है वो सेवन सेंटीमीटर है, और जो सूप उसमें दिया जाता है उस उसे पूरा भर कर नहीं दिया जाता, उसे हाइट फोर सेंटीमीटर तक भर के दिया जाता है, ठीक है। तो क्या करेंगे, वॉल्यूम ऑफ सूप निकल जाएगा, वॉल्यूम ऑफ सूप निकालना हमें, उसका बाउल का नहीं निकालना, वॉल्यूम ऑफ सूप निकल जाएगा, रेडियस ये और हाइट उसकी फोर सेंटीमीटर। तो एक बाउल में कितना सूप दिया जा रहा है उसका वॉल्यूम हमारे पास आ गया। तो कहता है ऐसे ऐसे ढाई सौ पेशेंट हैं, तो बताइए कितना सूप रेडी रखना पड़ेगा हॉस्पिटल को। तो क्या लिखना, capacity of soup to be ready by hospital daily is equal to two fifty multiplied by जो भी यहाँ से निकल के आएगा सूप का वॉल्यूम। तो इस तरह से ये हमारी एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। देखो एक ही फार्मूले पे बेस्ड थी और बड़ी इजीली ये कंप्लीट हो गई है। अब हम करेंगे <clears throat> अब क्या करेंगे, इस वीडियो को एंड करेंगे और आपको क्या करना है, ये वीडियो लाइक करनी है, शेयर करनी है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। धन्यवाद।